नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा जंगली पौधा लेकर आया हूं जो जंगलों के भीतर अधिकतर पाया जाता है, लेकिन आजकल इस पौधे को लोग अपने घर आंगन में, गार्डन में, बाग बगीचों में भी लगाने लगे हैं शोभा बढ़ाने के लिए। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, इस पौधे को राम बांस के नाम से जाना जाता है और इसे अलग-अलग भाषाओं में भी अलग-अलग नामों से जाना जाता है। कुछ लोग इसे जंगली कुंवार बोलते हैं, कुछ लोग केतकी बोलते हैं। इस पौधे के पत्तों में नुकीले नुकीले कांटे होते हैं, इसलिए बहुत से लोग इसे कंटल या कंटक का पौधा भी बोलते हैं। दोस्तों, इसके पत्ते लंबे लंबे देखने में बहुत ही सुहाना दिखाई देते हैं, सुंदर दिखाई देते हैं। देखने में ऐसा लगता है जैसे कोई टोकरी रखा हुआ हो। दोस्तों, यह राम बांस के पत्ते एलोवेरा के पत्तों से मिलते जुलते होते हैं, लेकिन एलोवेरा का पत्ता गुदगुदा होता है और मोटा होता है, और इस राम बांस के पत्ते कठोर होते हैं, कड़क होते हैं और नुकीले होते हैं। और हाँ दोस्तों, इसके पत्तों के बीचों बीच में एक मोटा सा डंठल निकलता है, जिस तरह से बांस होता है उसी तरीके से। और ऊपर जाने के बाद उसमें फूल खिलते हैं। फूल सफेद रंग का भी होता है, हरा रंग का भी होता है और नीला रंग का भी होता है और पीला रंग का भी होता है। इस तरह से इसमें गुच्छेदार फूल लगते हैं और देखने में काफी सुंदर दिखाई देते हैं। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस राम बांस को यानी केतकी को, जंगली केतकी को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदों के बारे में भी हम कुछ जानें कि आखिर यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। तो हाँ दोस्तों, ऐसे तो जंगल में रहने वाले आदिवासी समाज के लोग इसके पत्तों की रस्सी बनाते हैं और इसका रस्सी बहुत ही मजबूत होता है और वह अपने काम में रस्सी बनाकर उपयोग करते हैं। दोस्तों, इस राम बांस के पत्तों के रस्सी बनाने के अलावा और भी फायदे हैं। जैसे मान लीजिए किसी के कान में दर्द होता हो तो इसके पत्तों को थोड़ा सा गर्माकर हथेली में रगड़कर उसका रस निकालकर कान में अगर दो तीन बूंद डालते हैं तो कान का दर्द तुरंत ठीक हो जाता है। दोस्तों, इसके पत्ते या फिर इसके फूलों का काढ़ा बनाकर सेवन करने से पेट के समस्त रोग ठीक होते हैं। दोस्तों, घाव फोड़े फुंसी में भी यह काफी फायदेमंद माना जाता है। अगर किसी को घाव हो, फोड़ा फुंसी हो, तो इसके पत्तों में नीम का पत्ता मिलाकर काढ़ा बनाकर घाव को धोने से वह घाव सूखने लगता है और इसके पत्तों का रस निकालकर, नीम के पत्तों का रस निकालकर घाव के ऊपर लगाने से घाव सूखने लगता है।
दोस्तों, इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पाँच एमएल से लेकर पंद्रह एमएल तक सेवन करने से पेटों का अफरा रोग दूर होता है और पेचिस रोग भी ठीक होता है। दोस्तों, इसके नरम मुलायम पत्तों का पाउडर बनाकर घाव के ऊपर छिड़कने से भी घाव, फोड़ा फुंसी, सड़ा गला घाव सूखने लगता है। दोस्तों, इसके पत्तों के साथ में फिटकरी मिलाकर काढ़ा बनाकर स्त्रियों की योनि को साफ़ करने से योनि रोग दूर होता है। अगर किसी के इन्फेक्शन हो या फिर लिकोरिया प्रदर रोग की वजह से योनि के अंदर खुजली होता हो या सफ़ेद द्राव निकलता हो तो ऐसे सभी रोगों में आप इस राम बाँस के पत्तों में फिटकरी मिलाकर काढ़ा बनाकर योनि के अंदर पूस करते हैं, योनि धोते हैं तो योनि समस्त बीमारियों पे यह फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, यह राम बाँस का पत्ता सूजन को भी दूर करने का काम करता है। अगर कहीं भी किसी भी स्थान पर सूजन हो, दर्द हो तो आप इस राम बाँस के पत्ते को फाड़कर दो हिस्सा में बांट दीजिए और दोनों हिस्से में सेंधा नमक डाल दीजिए पाउडर बनाकर और सरसों का तेल लगा दीजिए और फिर उसे आग में गरमाकर दर्द और सूजन के स्थान पर बांधने से दर्द सूजन दूर हो जाता है। दोस्तों, बाल के लिए भी यह फ़ायदेमंद है। अगर बाल में डेंड्रफ है, जू है तो आप इस पत्तों के साथ में आंवला मिलाकर, काढ़ा बनाकर अगर बाल को साफ़ करते हैं, धोते हैं तो डेंड्रफ रूसी नष्ट हो जाता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है, जड़ी बूटी है। जो लोग नहीं जानते, नहीं पहचानते तो पहचान लें और ज़रूरत पड़ने पर इसका इस्तेमाल करें, अपने तकलीफों से छुटकारा पाएँ। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यही समाप्त करते हैं।